Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number eight, which of the following are perfect cubes. तो हमें ये चेक करना है कि इनमें से कौन सा नंबर है जो परफेक्ट Cube है। ठीक है, तो क्या करेंगे, सबसे पहले पहले सबका जो है प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे और ये चेक करेंगे कि कौन सा नंबर जो है, कौन से नंबर का प्राइम फैक्टर्स के ट्रिपलेट बन रहे हैं। यदि जिसका भी मतलब प्राइम फैक्टर्स का ट्रिपलेट बनेगा वो नंबर जो है परफेक्ट Cube होगा ही होगा। ठीक है, तो चलिए सॉल्व करते हैं। फर्स्ट यहाँ पर आपका 64, आप 64 को जानते हैं 8 इंटू एट कर सकते हैं, तो हम इसको यहाँ पर देखिए ट्रिपलेट बन रहा है, एक यहाँ पर और एक यहाँ बन रहा है। ट्रिपलेट मीन क्या होता है कि मतलब okay, group of three numbers is called a triplet. तो यहाँ पर देखिए ट्रिपलेट बन रहा है, यहाँ बन रहा है, therefore it is a perfect cube. अब करेंगे सेकेंड 216, तो इसको हमें करना पड़ेगा फैक्टराइजेशन 216 का, तो यहाँ पे कर लेते हैं। सो हमारा आगे यहाँ पर, तो देखिए हमारा टू का एक ट्रिपल बन रहा है यहाँ पर और ये थ्री का ट्रिपल बन रहा है, तो definitely it is also a perfect cube. ठीक है, 243 को चेक करते हैं, हमारा आ गया ये three into three into three. यहाँ आप देख रहे हो कि थ्री का ट्रिपलेट यहाँ बन रहा है, लेकिन यहाँ पर इस थ्री का ट्रिपलेट नहीं बन पा रहा, मीन्स यहाँ पर नहीं है, क्वेश्चन मार्क मीन्स नहीं है कुछ भी। तो इसका मतलब कि this is not a perfect cube, 243 is not a perfect cube. ठीक है, फोर्थ वन 1000, देखिए 1000 को फैक्टराइज करेंगे तो बिल्कुल ही आपको मिलेगा ten into ten into ten, और ten into ten into ten को जब फैक्टर और करेंगे तो टू मिल जाएंगे, two into two into two into five into five into five. देखिए मैंने कैसे किया फैक्टराइजेशन, यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ वन थाउजेंड को ten into ten into ten three times. ठीक है, तो एक टेन को मैं फैक्टराइज करूँगा यदि प्राइम फैक्टर्स के फॉर्म में तो टू मिलेगा और एक फाइव मिलेगा। ठीक है, फिर अगेन दूसरे वाले टेन करूँगा तो टू और फाइव मिलेगा, फिर टू और फाइव मिलेगा। इस तरीके से मैंने फास्टर कर लिया। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि टू का ट्रिपलेट बन रहा है और यहाँ पर फाइव का भी ट्रिपलेट बन रहा है। That's why one thousand is also a perfect cube. Now the fifth one, one thousand seven hundred twenty eight, इसको हमें करना पड़ेगा फैक्टराइजेशन, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इरेज कर लेते हैं। तो हमारा आ गया factors two into two into two. तो यहाँ देख रहे हैं आप कि ये टू का बन रहा है यहाँ पे ट्रिपलेट, और यहाँ भी टू का बन रहा है ट्रिपलेट, और this way here also three का ट्रिपलेट बन रहा है। Definitely it is also a perfect cube. Okay, three thousand eighty seven, let us check it. V I.
तो देख रहे हैं कि सेवन का ट्रिपल बन रहा है बट यहाँ पे नहीं बन रहा। That's why this is not a perfect cube. Next करते हैं। सो, हमें मिल गया two into two into two into two. तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर टू का जो है ट्रिपलेट यहाँ पर बना, sorry here to here and here to here, और यहाँ पे टू का बन गया, लेकिन ये थ्री का नहीं बन पाया। That's why it is not a perfect cube. So this is not a perfect cube. Let us move next. So हम यहाँ रख लेंगे two multiplied by two multiplied by two multiplied by, तो अब देख रहे हैं कि यहाँ पर ट्रिपलेट बन रहा है टू का और इलेवन का बन रहा है, लेकिन टू और फाइव का अलग अलग नहीं बन रहा, बिल्कुल मतलब ट्रिपलेट नहीं बन रहा। Therefore it is also not a perfect cube. This is not a perfect cube. Now we will check this one. Okay, let us erase it. So हमें मिला है five multiplied by five multiplied by five multiplied by eleven multiplied by eleven multiplied by eleven. So यहाँ देख रहे हैं कि फाइव का ट्रिपलेट बन रहा है और इलेवन का भी ट्रिपलेट बन रहा है। That's why this number is a perfect cube. Okay, and the last one, seven multiplied by seven multiplied by seven multiplied by eleven multiplied by eleven multiplied by eleven. देख रहे हैं कि सेवन का ट्रिपलेट बन रहा है और इलेवन का भी ट्रिपलेट बन रहा है। That's why this number is also a perfect cube. This is also perfect cube. तो हमने यहाँ पर देखा कि इन सभी क्वेश्चंस में जो परफेक्ट Cube है वो है first, second, fourth one, fifth one, after that ninth one and the tenth one. Okay, तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो बिल्कुल आप लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, और यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि तभी आपको वीडियोस नोटिफिकेशन के जरिए मिल सकता है जितना जल्दी हो सके। Okay, thank you so much for watching, bye.